पाठ बारह, वास्तविक सौंदर्य। मौर्य वंश के प्रथम शासक चंद्रगुप्त मौर्य थे। वह बहुत सुंदर और तेजस्वी थे। उनके एक प्रधानमंत्री थे, आचार्य चाणक्य। वो बहुत ही कुरूप किंतु विद्वान थे। एक दिन की बात है, चंद्रगुप्त और चाणक्य दोनों दरबार में बैठे हुए किसी विषय पर विचार विमर्श कर रहे थे कि तभी चंद्रगुप्त ने उनकी प्रतिभा, विद्वता और धैर्य की प्रशंसा करते हुए कहा, गुरुवर, काश ईश्वर ने आपको थोड़ा सौंदर्य भी दिया होता। ये सुनते ही चाणक्य समझ गए कि चंद्रगुप्त को अपनी सुंदरता पर अभिमान है। उन्होंने एक सेवक को अपने पास बुलाया और उसके कान में कुछ कहा। कुछ समय बाद वह सेवक जल से भरे दो पात्र लेकर दरबार में उपस्थित हुआ। दोनों पात्रों में से एक पात्र मिट्टी का तथा दूसरा सोने का था। चाणक्य ने चंद्रगुप्त को सोने के पात्र वाला जल पहले पीने के लिए कहा तथा मिट्टी के पात्र वाला जल बाद में। चंद्रगुप्त के जल पी लेने के बाद आचार्य चाणक्य ने प्रश्न किया कि किस पात्र का जल अधिक शीतल व मीठे स्वाद वाला था। चंद्रगुप्त ने उत्तर दिया, गुरुजी, मिट्टी के पात्र वाला जल अधिक शीतल व मीठे स्वाद वाला था। इस पर चाणक्य ने बताया, राजन, दोनों पात्रों में शीतल जल ही भरा गया था, किंतु मिट्टी के पात्र वाला जल और भी अधिक शीतल व मीठे स्वाद वाला हो गया, लेकिन सोने के पात्र वाले जल ने अपनी शीतलता छोड़ दी। चंद्रगुप्त चाणक्य की बात सुनते ही समझ गए कि सौंदर्य की अपेक्षा गुण अधिक महत्वपूर्ण है। इसके बाद चंद्रगुप्त ने कभी भी अपनी सुंदरता पर घमंड नहीं किया।